गुड मॉर्निंग एवरीवन, दोस्तों स्वागत है आपका प्रेप पॉइंटर्स में। Today is fifteenth of July और आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक करने वाले हैं एक बार वो थोड़ा सा ब्रीफली देख लेते हैं। तो आज हम लोग सात टॉपिक करेंगे जिनमें से छोटे-छोटे टॉपिक हैं कुछ, जैसे अलमाटी डैम, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ये न्यूज़ में क्यों है, उसके अलावा कौन सी स्टेट में पड़ता है, क्या इसका पर्पज है, वो हम लोग देखेंगे। यूजुअली प्रीलिम्स में क्वेश्चन किस तरह से आते हैं, वो टेबल टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें आपको वो देंगे भैया कौन से स्टेट में है, कौन से रीजन में है, इस डैम का नाम क्या है, मैच द फॉलोइंग टाइप के क्वेश्चन आपको आते हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में अलमाटी डैम के बारे में पता होना चाहिए, जो कि थोड़ा सा न्यूज़ में है, कौन सी रिवर पे है, कौन से स्टेट में है, क्यों न्यूज़ में है। उसके अलावा रत्न भंडार, ये एक बेसिकली आर्ट एंड कल्चर वाले सेक्शन से आता है। काफ़ी समय से ये डिमांड हो रही थी कि जो जगन्नाथपुरी टेम्पल है उसके दरवाजे खोले जाएं, उसका जो ट्रेजर हाउस है उसको ओपन किया जाए। कुछ दरवाजे वहाँ पे बंद है जहाँ पे ट्रेजर जो है वो रखा हुआ है, तो फाइनली उसको ओपन अप कर दिया गया है। उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ा सा न्यूज़ में था, थोड़ा उसको हम लोग थोड़ा यहाँ पे देख सकते हैं। उसके अलावा इकोलॉजी वाले सेक्शन से हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं एनकार्जिया फॉर्मोसा। You know, जब भी आप पिछले चार पाँच साल का प्रीलिम्स का क्वेश्चन उठा के देखोगे, एनवायरमेंट इकोलॉजी स्पेशली इकोलॉजी वाले सेक्शन के टॉपिक आपको थोड़े मुश्किल नजर आते हैं, क्योंकि वो ऐसी टर्म्स देगा आपको, कोई ऐसा बैक्टीरिया का नाम दे देगा, कोई इंसेक्ट, कोई वायरस का नाम देगा, कोई भी ऑर्गेनिज्म का नाम देके, स्पीसीज का नाम देके आपको पूछता है कि बताओ ये क्या है, तो वो थोड़े क्वेश्चन डिफिकल्ट लगते हैं। लेकिन वो क्वेश्चन हमेशा ऐसे रैंडमली नहीं आते हैं, वो न्यूज में रहते हैं। तो इस बार जो है हम लोग बात करने वाले हैं एनकार्जिया फोर्मोसा, क्या है ये, न्यूज में क्यों है, इसके बारे में बात करेंगे। ज्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा टॉपिक है। बैन, देखिए क्या लिखा हुआ है, बैंक का इंश्योरेंस, बैंक का इंश्योरेंस, बेसिकली ये बैंकिंग और इंश्योरेंस को जोड़ के मिला के टर्म यहाँ पे बनाई हुई है। इसके बारे में बात कर सकते हैं, टर्म्स रिगार्डिंग क्वेश्चन प्रीलिम्स में खूब पूछे जाते हैं। सारस क्रेन के बारे में पूछेंगे, अगेन एनवायरमेंट इकोलॉजी वाले सेक्शन से पढ़ने वाले हैं, ये न्यूज में क्यों है। उसके अलावा बैक्टीरियोफेलेज, अगेन तीसरा टॉपिक आज का है जो हम लोग इकोलॉजी वाले सेक्शन से करेंगे। ये भी पूछ सकता है एग्जाम में, क्योंकि वायरस, बैक्टीरिया ये बड़ा फेवरेट टॉपिक होता है यूपीएससी का, हमेशा एक दो सवाल यहाँ से आता है। उसके अलावा इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करेंगे। यूपीएससी हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से सवाल पूछता है जो बहुत कम न्यूज में रहती हैं, लेकिन सवाल वहां से आ जाता है, उसके बारे में बात करेंगे। चलिए अलमाटी डैम के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। अलमाटी डैम नॉर्थ कर्नाटका में कृष्णा रिवर के ऊपर बना हुआ है, ये आपने याद रखना है। अगर आपने थोड़ा सा विजयनगर एम्पायर की अगर वो थोड़ी हिस्ट्री पढ़ी है तो वहां पे एक विजयनगर के वहां पे विजयपुरा, जिसे बीजापुर कहते थे पहले, एक किंगडम हुआ करता था, ठीक है। आज तो बीजापुर नहीं है, उसको हम लोग आज के ज़माने में मॉडर्न समय में विजयपुरा बोलते हैं, पहले बीजापुर बोला करते थे, ठीक है। तो वहां पे उसके बॉर्डर पे है बेसिकली ये बालाकोट जो डिस्ट्रिक्ट है और जो बीजापुर है उसकी बॉर्डर पे पड़ता है, कृष्णा रिवर पे, कर्नाटका में। इतना तो याद रखना है, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है।
ठीक है, अब न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि मॉनसून में ऑलमोस्ट हर साल ये ओवरफ्लो करता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ कि जो अलमाटी डैम है वाटर लेवल वहाँ पे बहुत ज़्यादा राइज हो गया है और फ्लड वाली सिचुएशन वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बन गई है, इसलिए थोड़ा सा न्यूज़ में था। इसको लाल बहादुर शास्त्री डैम के नाम से भी जाना जाते हैं। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, जो इस तरह के डैम्स बनाए जाते हैं वो मल्टीपर्पज़ होते हैं, किसी एक पर्पज़ के लिए डैम बहुत कम बनाए जाते हैं। देखो सीधी सी बात, आप इतना टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो, इतना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, एक्सपर्टीज इन्वेस्ट कर रहे हो, तो किसी एक पर्पज़ की बजाय एक तीर से ज़्यादा निशाने जो है वो हम लोग साध सकते हैं। तो ये मल्टी जो है पर्पज़ डैम्स होते हैं, जहाँ पे इरिगेशन आपको करने के लिए आप डैम बनाते हो, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट आप करते हो, वहाँ पे फ्लड कंट्रोल करते हो, राइट। उसके अलावा आप टूरिज्म को वहाँ पे इंप्रूव कर सकते हो, रिसर्च बढ़ा सकते हो, राइट। बहुत सारे फैक्टर होते हैं कि आप ये डैम बनाते हो, मल्टीपर्पज़ है। 290 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जो है जनरेट की जाती है। ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। दो वर्टिकल कल्पन टरबाइन हम लोगों ने यहाँ पे लगाई है। यूजुअली इंडिया में मोस्टली जो डैम है वहाँ पे वर्टिकल कल्पन टरबाइन ही लगता है। तो बेसिकली जब वो ऊपर से वाटर आता है तो ये नीचे जो टरबाइन होती हैं ये घूमती हैं, जब टरबाइन घूमती है, जनरेटर घूमता है तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। ये सिंपल सा प्रोसीजर होता है, इसमें और ज़्यादा कुछ करने लायक है नहीं। एक बार ये डैम जो होता है अपना काम कर देता है तो उस वाटर को वहां से रिलीज कर दिया जाता है। वाटर रिलीज करने के बाद वो सीधा ओशन में नहीं जाता है, ये अपनी रिवर में नहीं जाता है जो उसकी ट्रिब्यूटरी होती है, ये जाता है एक और रिजर्वोयर में जिसका नाम है नारायणपुरा, वहां पे जाता है जो उसके डाउन स्ट्रीम होता है, नीचे की तरफ होता है। तो यहां से जैसे मान लो रिवर आ रही है, यहाँ पे डैम बनाया हम लोगों ने, फिर इसने अपना काम खत्म किया, फिर वो नीचे डाउन स्ट्रीम चला गया, यहाँ पे एक एक डैम और हम लोगों ने बना दिया। तो एक रिवर पे कई सारे डैम बनाए जा सकते हैं, पीछे से वाटर आता है, नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, वो इस तरह से चलता है और बाद में जब ओशन तक जाती है फाइनली रिवर, तो उसके अंदर कुछ खास पानी बचता नहीं है, क्योंकि मोस्टली हम लोग इरीगेशन पर्पज़ वगैरह के लिए यूज़ कर लेते हैं। ये कोई खास वैसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, फिर भी थोड़ा थोड़ा आप इसको देख सकते हो। इसकी कॉस्ट क्या थी, क्या हुआ नहीं हुआ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसको मैं यहाँ पे कंसिडर नहीं करूँगा। 2005 में कंप्लीट हुआ था, ये आपने याद रखना है। कई बार क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपसे डैम्स पूछ सकता है, अगर यूपीएससी बहुत टफ क्वेश्चन बनाएगा तो फिर वो डिफरेंट डैम की क्रोनोलॉजी आपसे पूछ सकता है, बताओ ये किस ऑर्डर में जो है वो कंप्लीट हुए थे, वो आपने ध्यान रखना है। तो ये 2005 में बन के तैयार हुआ था, ठीक है। ये थोड़ा पिक्चर है इसका, आप यहाँ पे देख सकते हो। चलिए रत्न भंडार, तो इस बार जब उड़ीसा के अंदर इलेक्शंस हो रहे थे तो एक बहुत बड़ी एक डिबेट का मुद्दा ये था कि जो जगन्नाथपुरी टेम्पल का जो ट्रेजर हाउस है, मतलब वहाँ पे जो रत्न भंडार है जहाँ पे ऑर्नामेंट्स रखे जाते हैं, क्या उसको ओपन किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा? क्या ये पहले ओपन किए गए हैं? बिल्कुल किए गए हैं। पहले भी कई बार 1952, 62, 67 और लास्ट टाइम 78 में इनको ओपन किया गया था। तो जो ऑर्नामेंट होते हैं वहाँ पे, जो डेटीज होती हैं हमारी, ठीक है, जैसे आ, हमारे पास आपको पता है जगन्नाथपुरी में तीन डेटीज की हम लोग बात करते हैं। ये दो दिन पहले भी हम लोग ने टॉपिक किया था।
तो उस समय हम लोगों ने भंडार के बारे में बात नहीं किया था, सिर्फ डेटीज़ के बारे में बात किया था। तो वहाँ पे बलराम जी, कृष्ण जी और उनकी जो सुभद्रा जी हैं, सिस्टर हैं, उन तीनों के बारे की वो डेटीज़ होती हैं जो कि जिसके लिए रथ यात्रा निकाली जाती है। तो 46 इयर्स की लीगल बैटल के बाद फाइनली इस रत्न भंडार को श्री जगन्नाथ टेम्पल के अंदर ओपन कर दिया गया है। पहले ना इसके ऊपर अलग डिबेट्स हो रही थी कि आप इसको ओपन अप नहीं कर सकते, वो इतना अगर आपने इसको खोल दिया तो वो गिर जाएगा, टूट जाएगा, उसकी दीवारें बहुत कमज़ोर हो गई हैं। कुछ लोग कह रहे थे कि आप वहाँ पे जा ही नहीं सकते क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा वेमनस जो सांप हैं, स्नेक्स हैं, वो वहाँ पे रहते हैं। तो इसको लेकर बहुत सारा डिबेट डिस्कशन चल रहा था, लेकिन फाइनली इसको ओपन अप कर दिया गया बेसिकली, ठीक है। तो ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। एक उड़ीसा हाई कोर्ट के द्वारा एक हाई लेवल कमेटी बनाई गई थी अंडर जस्टिस विश्वनाथ रथ, और इन्होंने इसको हरी झंडी दे दिया है। उसके बाद इसको ओपन अप कर दिया गया है। तो बहुत सारे लोग थे जब इसको ओपन अप किया गया था, मतलब अलग अलग डिपार्टमेंट्स थे, archaeological survey of India, Odisha disaster rapid action force, by chance अगर कुछ वहाँ पे गिर जाता है, अनहोनी हो जाती है उसके लिए मेडिकल प्रोफेशनल्स भी थे, स्नेक कैचर्स भी थे। लेकिन जब इसको ओपन अप किया गया तो दीवारें बिल्कुल सही थी, कुछ ज़्यादा खराबी उसके अंदर थी नहीं, स्नेक्स वगैरह आपको वहाँ पे मिले नहीं हैं, तो आराम से इसको ओपन अप कर दिया गया। तो बेसिकली जो ट्रेजरी है, सेक्रेड जो ट्रेजरी है, वो नदर्न साइड पे है बेसिकली, ठीक है। जो असेंबली हॉल है जगन्नाथ टेम्पल का, ये देखिए जरा, तो इस तरह से रहता है। ये मेन सेंक्टम होता है, असेंबली हॉल होता है, इसके नीचे जो है वो नदर्न साइड में इसको ट्रेजर को रखा गया था। तो जिसकी जब काउंटिंग की गई 1978 में, जब लास्ट टाइम काउंटिंग हुआ था, तो यहाँ पे 128 किलोग्राम टोटल वेट के हिसाब से सोना मिला था, जो कि फोर फिफ्टी फोर गोल्ड ऑर्नामेंट्स, क्योंकि जब कृष्ण जी, बलराम जी, सुभद्रा जी को पहनाया जाता है, वो सब गहने उनके ऑर्नामेंट्स पहनाए जाते हैं भगवानों को, तो अलग अलग फाइव फोर्टी फोर थे। अब हो सकता है डेफिनेटली वो इंक्रीज हुए ही होंगे। और 221 किलोग्राम के टोटल यहाँ पे सिल्वर मिला था। बहुत ज़्यादा नहीं है उतना जितना लोग सोचते थे उस समय पे भी, और आज अभी कैलकुलेशन जब इसका होगा सामने आएगा, उतना नहीं रहता है जितना लोग बेसिकली सोचते हैं। जगन्नाथ टेम्पल जी के बारे में आपको बताता चलूँ, हमारे यहाँ पे चार धाम होते हैं इंडिया में, बद्रीनाथ, द्वारिका, पुरी और बद्रीनाथ, द्वारिका, रामेश्वरम, पुरी। तो ये पुरी जो है वो जगन्नाथ पुरी की ही मैं बात कर रहा हूँ। इसे व्हाइट पगोडा कहा जाता है। कमेंट सेक्शन में बताइए कि ब्लैक पगोडा कौन से टेम्पल को कहा जाता है, ठीक है, नीचे कमेंट में बताइए मुझे ब्लैक पगोडा। चलिए ठीक है, आगे बढ़ें। नेक्स्ट आर्टिकल आता है एनकार्जिया फॉर्मोजा वास्प। देखिए इसकी स्टोरी इंटरेस्टिंग है, ठीक है। ये कई बार ऐसा होता है कि इस तरह की जो टर्म्स हैं हमें याद नहीं रहती हैं एग्जाम में, तो चार पांच बार रिवीजन करना पड़ता है, बट स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है इसकी।
वो आपको मैं बता सकता हूँ क्या है स्टोरी बेसिकली। तो बेसिकली ये जो वास्प होते हैं, जैसे आंट्स होती हैं, इस तरह के जो कीड़े मकोड़े होते हैं, इनकी बॉडी में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम होता है वोल्बाचिया। ये आपने याद रखना है। ये जो वास्प होते हैं, पहले ऐसा माना जाता था कि कुछ खास तरह के इंसेक्ट्स की बॉडी में ही मिलता है, लेकिन बाद में साइंटिस्ट को लगा कि नहीं, ये तो मोस्टली जो इंसेक्ट होते हैं उनकी बॉडी में ये मिलता है, जिसे बोलते हैं वोल्बाचिया। अब इंटरेस्टिंगली वोल्बाचिया के बारे में एक खास बात है कि इस वोल्बाचिया की बॉडी के अंदर एक स्पेशल, स्पेशल तरह का जीन्स पाया जाता है जो कि अपने होस्ट को मैनिपुलेट करता है। मतलब समझते हो, जैसे ये इंसेक्ट है, ये होस्ट है और इसकी बॉडी में बैक्टीरिया मिल जा, मिल रहा है, वो बैक्टीरिया इसकी रिप्रोडक्शन को मैनिपुलेट कर रहा है। ये इंटरेस्टिंग है कि भैया मेल्स पैदा होंगे या फीमेल्स पैदा होंगे, ये उसको रेगुलेट करता है। तो बैक्टीरिया के ऊपर डिपेंड करता है कि मेल्स ज्यादा पैदा हो रहे हैं, फीमेल ज्यादा पैदा हो रही हैं। उसी तरह से हमारे पास एक इंसेक्ट होता है, वास्प बेसिकली, ये आपकी पिक्चर यहाँ पे नजर आ रही है, इसका नाम है एनकार्जिया फोर्मोसा। इसकी बॉडी में वोल्बैचिया बैक्टीरिया पाया जाता है और वो इसको इस तरह से मैनिपुलेट कर रहा है कि यहाँ पे मेल पैदा ही नहीं हो रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ फीमेल्स पैदा हो रही हैं। क्योंकि ये जो फोर्मोसा है, ये जो जेनेटिक जो इवोल्व होता है, जेनेटिक प्रॉपर्टीज जब ट्रांसफर होती हैं वो स्पर्म के थ्रू नहीं होती हैं, वो सिर्फ फीमेल टू फीमेल होती हैं। जो मेल होते हैं वो अपनी प्रॉपर्टीज को स्पर्म के थ्रू आगे ट्रांसफर करते ही नहीं, सिर्फ फीमेल करती हैं अपने एग के थ्रू। और मजे की बात यह है कि ये जो बैक्टीरिया है वोल्बाचिया, ये मेल पैदा ही नहीं कर रहा है, सिर्फ फीमेल पैदा करने में हेल्प कर रहा है। इसका मतलब यह हुआ कि आने वाले समय में ये एक्सटिंक्ट हो जाएँगे, क्योंकि जब मेल्स ही नहीं रहेंगे तो आगे बच्चे कैसे पैदा होंगे। तो अभी 99.9% इस स्पीसीज में सिर्फ फीमेल पैदा हो रही हैं। ये कौन कर रहा है? बैक्टीरिया कर रहा है। बैक्टीरिया मैनिपुलेट कर रहा है इसके रिप्रोडक्शन सिस्टम को। जब साइंटिस्ट लोगों ने इसको एंटीबायोटिक दिया, एंटीबायोटिक जब लगाया गया इसकी बॉडी में, तो ये पाया गया कि 70% मेल पैदा हो गए और 30% फीमेल पैदा हुई। लेकिन ये जब बाहर से आप-, आपका एंटीबैक्टीरिया दिया गया, लेकिन नेचुरली जब इनको ओपन छोड़ दिया गया तो सिर्फ फीमेल पैदा हो रही थी। क्योंकि एक जीन होता है जिसका नाम होता है ट्रा, याद रखना आपने प्रीलिम्स में पूछेगा आपसे ट्रा जीन। ये ट्रा जीन इस वास्प के अंदर होता ही नहीं।
और मेल को पैदा करने के लिए ट्राजीन की रिक्वायरमेंट होती है। तो इस वास्प को ये ट्राजीन कहाँ से मिलता है? बैक्टीरिया से मिलता है। बैक्टीरिया इसको मैनिपुलेट करके सिर्फ फीमेल पैदा करता है, मेल पैदा करता ही नहीं। तो ये सारा ट्राजीन का खेल है। अगर ये ट्राजीन उसकी बॉडी में नेचुरली होता तो मेल्स भी पैदा होते। तो जब एंटी बैक्टीरिया दिया गया तो ये ट्राजीन थोड़ा सा प्रोड्यूस हुआ और फिर मेल भी पैदा हो गए। तो इसका मतलब यह है कि धीरे धीरे ये जो वास्प है, ये जो पिक्चर आपको नजर आ रही है, ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। इसीलिए जो है थोड़ा सा ये न्यूज में यहाँ पे दिया गया था। लेकिन हम इसके बारे में इतना कंसर्न क्यों है भाई? ये तो छोटा सा कीड़ा है, मर जाए तो क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है, क्योंकि ये जो वास्प है ये पेस्ट कंट्रोल में यूज होता है। यूजुअली हम लोग पेस्ट कंट्रोल में क्या यूज करते हैं? पेस्टिसाइड्स। लेकिन ये बड़ा कमाल का है वास्प, जो व्हाइट फ्लाइज होती हैं, जो हमारी फसलों को बर्बाद कर देता है, ये उसको खत्म कर देता है। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। ये जो वास्प है ये जब अंडे देता है तो इस व्हाइट फ्लाई का जो लार्वा होता है उसके ऊपर अंडे देता है। देखो लार्वा से ही व्हाइट फ्लाई निकलेगा, जितना व्हाइट फ्लाई होगा उतना ही डिसीज होगा। तो ये व्हाइट फ्लाई का जो छोटा सा लार्वा होता है इसके ऊपर अपने अंडे देता है, और जब इसके अंडे की हैचिंग होती है तो ये लार्वा को खा जाता है और हमारे जो व्हाइट फ्लाइज हैं वो कम हो जाती हैं, और व्हाइट फ्लाई भी कम होंगी तो हमारी जो क्रॉप्स हैं वो सेफ रहती हैं। तो ये बड़ा कमाल का है पेस्ट कंट्रोल के लिए। लेकिन क्योंकि ये खत्म हो जाएगा आने वाले समय में because of this वल्बाचिया, तो ये पेस्ट कंट्रोल में दिक्कत आ सकती है, इसीलिए थोड़ा सा ये न्यूज में था। तो आपको यहाँ पे तीन चार चीजें याद रखनी है इस आर्टिकल में। पहले तो भैया ये वल्बाचिया क्या है याद रखना है, ये एक बैक्टीरिया है जो कि वास्प इंसेक्ट्स के सेल्स में पाया जाता है। एक तो ये याद रखना है, this is one bacteria. आपसे सिंपली एग्जाम में पूछेगा which of the following are example of bacteria, ऐसे सवाल आते रहते हैं एग्जाम में, राइट, हर बार आते हैं, इस बार भी आया था। Which of the following are an example of insect, which of the following are example of a bird, animal, ऐसे सवाल आप पूछता है एग्जाम में। बैक्टीरिया, वायरस, ऐसे पूछता है, तो ध्यान रखना है। वोल्बाचिया क्या है? एक बैक्टीरिया है। फोर्मोसा क्या है? ये एक इंसेक्ट है। किस चीज में हेल्प करता है? पेस्ट कंट्रोल में हेल्प करता है। किसको, किसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करता है? व्हाइट फ्लाइज की पॉपुलेशन कंट्रोल करता है। चार पांच चीजें याद रखनी है। और एक लास्ट चीज, ये ट्रा, ये जो मैंने आपको बताया था ट्रा जो जीन होता है, ठीक है, ट्रा जीन, ट्रा जीन की वजह से मेल्स पैदा होते हैं, ये आपने याद रखना है, ठीक है। लेकिन इसकी कमी की वजह से वो फीमेल ज्यादा पैदा कर, पैदा कर रहा है। इतना याद रखोगे मोर देन सफिशिएंट है। चार पांच छोटे छोटे पॉइंट है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से, इतना याद रखोगे काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, बैंक इंश्योरेंस क्या है? तो ये दो टर्म्स मिला के बना दिया इन्होंने, बैंक प्लस इंश्योरेंस, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। तो अभी क्या है ना, इंडिया में 60 टू 70% लोगों के पास इंश्योरेंस है ही नहीं। जो बाकी बची पॉपुलेशन है उनके पास इंश्योरेंस है, और उनमें से भी जो ज्यादातर लोग हैं वो वर्किंग पॉपुलेशन है। किसी प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं तो वहां से इंश्योरेंस मिल गया, किसी सरकारी डिपार्टमेंट में काम करते हैं वहां से इंश्योरेंस मिल गया। बेसिकली इंडिया में जो लोग इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं ठीक है, या जो सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, उनके पास इंश्योरेंस नहीं है। और इंश्योरेंस बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि आपकी लाइफ की प्रोटेक्शन के लिए और भी बहुत सारी चीज़, मेडिकल प्रोटेक्शन वगैरह के लिए इंश्योरेंस की रिक्वायरमेंट तो होती ही है। और काफ़ी समय से सरकार कोशिश कर रही थी कि इंडिया में इंश्योरेंस की पेनिट्रेशन बढ़े, लेकिन वो बढ़ ही नहीं रही है। तो अब क्या कर दिया है, एक नया तरीका निकाला है कि जो बैंक होते हैं वो इंश्योरेंस कंपनीज के साथ अग्रीमेंट करेंगे और ये बैंक अपने कस्टमर्स को इंश्योरेंस बेचेंगे। इससे सबको बेनिफिट होगा, इंश्योरेंस कंपनी को कस्टमर मिलेगा, कस्टमर को बेनिफिट होगा कि उसकी लाइफ इंश्योरेंस हो जाएगी, बैंक को बेनिफिट होगा क्योंकि उसको कमीशन मिलेगा। तो ये तो मतलब वही हो गया ना, पांच उंगलियां घी में हो गई हैं। तो ये सब किया जाएगा। तो लेट्स सी, ये प्रपोजल आया है, एक इनिशिएटिव हम लोगों ने लिया है, इसका क्या बेनिफिट होगा। ये सब काम कौन कर रहा है? ये सब काम करता है IRDAI, insurance regulatory and the development authority of India. क्योंकि इंडिया में इंश्योरेंस के रिगार्डिंग जो भी रेगुलेशन पॉलिसीज बनाई जाती हैं सब इसके द्वारा आती हैं, आरबीआई का इसमें कोई रोल ऐसा नहीं होता है, याद रखना आपने। और हम लोगों ने एक गोल है हमारा कि जब इंडिया की इंडिपेंडेंस को 100 इयर्स हो जाएंगे तो इंडिया में सबके पास इंश्योरेंस होना चाहिए, इंश्योरेंस फॉर ऑल। तो उसके लिए हम लोगों ने ये एक इनिशिएटिव यहाँ पे लिया है। लेट्स सी आगे क्या होता है। ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है, आईआरडीए क्या है, आ, इसका फंक्शन क्या होता है, इसकी कंपोजिशन क्या होती है। सारस क्रेन, ये देखिए picture, Sarus crane. Sarus crane में आपने कुछ कहानियां सुनी होंगी, इसमें सबसे इंटरेस्टिंग कहानी यही है कि सारस क्रेन जो होते हैं वो पूरी लाइफ टाइम के लिए ही कपल्स होते हैं, मतलब अपने पार्टनर्स को पार्टनर्स को चेंज नहीं करते हैं, लॉयल होते हैं, मेल एक ही फीमेल के साथ रहते हैं एंड वाइस वर्सा। और कई बार ऐसा देखा गया है कि जब पार्टनर की डेथ हो जाती है तो इनकी भी डेथ हो जाती है धीरे धीरे, क्योंकि इनका पार्टनर मर जाता है। तो बड़ी लॉयल्टी वाला मामला है ये। सो, अभी इनका सेंसस जब किया गया उत्तर प्रदेश के अंदर स्पेशली, तो इनकी पॉपुलेशन जो है वो लास्ट ईयर के कंपैरिजन में बढ़ी है, तो ये अच्छी न्यूज़ है बेसिकली, और तो इसीलिए थोड़ा सा ही न्यूज़ में था। क्या क्या याद रखना है, छोटे छोटे पॉइंट होते हैं। ये एक नॉन माइग्रेटरी बर्ड होता है जो कि Indian subcontinent, South East Asia और नॉर्दर्न ऑस्ट्रेलिया में भी पाया जाता है, याद रखना है। उत्तर प्रदेश का ये एक स्टेट बर्ड है, अगर आप स्टेट पीसीएस वगैरह की तैयारी करते हो तो ये इंफॉर्मेशन आपके लिए है। One more information, Sarus crane is the tallest flying bird in the world. इसकी जो लेंथ है और हाइट है दैट इज 152 से लेके 156 सेंटीमीटर। इसका जो विंग स्पैन है दैट इज 240 सेंटीमीटर। इसकी पिक्चर आपने ऊपर देख ही लिया है। इसकी रेड नेक हेड होता है, अपर नेक और पेल जो है रेड लेग्स होती हैं, पिंक कलर की थोड़ा आप देख सकते हो इसकी पिंकिश टाइप का जो टेक्सचर होता है इसकी लेग्स में, ठीक है, वो थोड़ा आप देख सकते हो। यूजली सोशल एनिमल है हमारे जैसा, तो ग्रुप्स में रहना पसंद करता है, अकेले में परेशान हो जाता है, ठीक है। तो तीन से चार के ग्रुप में रहता है। Six point eight to seven point eight इसका के जी वेट होता है और सिंगल पार्टनर के साथ रहता है, मैंने आपको बता ही दिया। जब मानसून आता है तो उस समय ये ब्रीडिंग करना पसंद करता है। नॉन माइग्रेटरी है, याद रखना है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि इंडिया से ये जो है कजाकिस्तान चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। इंडिया में है तो इंडिया में रहेगा। फ्लडेड जो पैडी फील्ड्स होते हैं, ठीक है, क्योंकि फिश विश खाता है, इंसेक्ट्स वगैरह सब खाता है, तो जब पैडी कल्टीवेशन होती है, चावल की खेती की जाती है, तो वहाँ पे जब पानी भरा जाता है तो वहाँ पे रहना बड़ा पसंद करता है, क्योंकि हमारे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है ही। तो हम लोगों ने इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल फोर के अंदर रखा हुआ है। आईयूसीएन में ये इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा हुआ है, तो उनको वो कहते हैं भैया बहुत डेंजर है नहीं। फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास इंडिविजुअल्स इंडिया में इसके पाए जाते हैं और पिछले साल से पॉपुलेशन बढ़ा है तो बड़ी अच्छी बात है। एक कभी-कभी ऐसी अच्छी खबरें सुनने को मिलती हैं <laughs> कि किसी स्पीसीज की पॉपुलेशन बढ़ रही है, यूजुअली तो घटने की ही खराब न्यूज़ आती रहती हैं। That is about it. एक और होता है बैक्टीरियोफेज। इस दुनिया में ना दो ऐसे अनसीन स्पीसीज हैं जिनके बीच में लगातार लड़ाइयां होती रहती हैं और हमें पता भी नहीं है। बैक्टीरिया वर्सेस वायरस, ये बैक्टीरिया वर्सेस वायरस हमें तो दिखाई देते नहीं है, लेकिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है इनका। इनके बीच में आपस में बहुत कुछ चलता रहता है। बैक वायरस खतरनाक होता है, यहाँ पे विलन होता है, bacteria is kind of hero sometimes. ये वायरस बैक्टीरिया को हमेशा इंपैक्ट करने की कोशिश करते रहते हैं, इनके ऊपर हमला करते रहते हैं, बैक्टीरिया अपने आप को प्रोटेक्ट करता रहता है, तो वो बीच में इनके बैटल चलता रहता है और इसे कहते हैं बैक्टीरियोफेज। क्या है ये definition? Bacteriophage often simply called as a phage is a type of virus that specifically infect and replicate within the bacteria. आपको अच्छे से पता है कि वायरस अकेले कुछ नहीं कर सकता, वो रिप्रोड्यूस नहीं कर हो सकता, वो जो है वो अपनी पॉपुलेशन नहीं बढ़ा सकता। वायरस को हमेशा एक होस्ट चाहिए होता है। तो जैसे मान लो ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का सेल है, ये वायरस है, ये अकेले कुछ नहीं कर सकता, इसको हमेशा एक होस्ट की तलाश रहती है ताकि उसकी बॉडी में जाए, वहां पे जाके रेप्लिकेट करे अपने आप को। इसको कहते हैं बैक्टीरियोफेज। सिंपली आप इसको फेज भी कह सकते हो। It's a type of virus that specifically infect and replicates within bacteria. ठीक है, तो इसके अंदर यहाँ पे बॉडी में एंट्री करता है और फिर वो रेप्लिकेट हो जाता है और धीरे धीरे इस बैक्टीरिया को मार देता है। एक दिन ऐसा होता है कि इसके अंदर इतने वायरस हो जाते हैं कि ब्लास्ट हो जाता है बेचारा और खत्म हो जाता है। बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है, हमें दिखाई तो नहीं देती है लेकिन ये बड़ी काम की चीज है।
Bacteriophage are composed of the protein coat that encase their genetic material which can be DNA और RNA। तो बेसिकली ऑब्वियसली बात है, डीएनए आरएनए बड़े फ्रजाइल होते हैं, तो उनको प्रोटेक्ट किया जाना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज किसी भी वायरस और बैक्टीरिया के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो ये एक प्रोटीन कोट होता है बाहर की तरफ जिससे उसको प्रोटेक्ट करता है। अब बात आती है मान मेन चीज़ की होता कैसे है ये सब। तीन चार चीज़ें होती हैं। पहली होती है अटैचमेंट। तो जैसे ये वायरस है और ये बाकी बैक्टीरिया है, तो पहले ये क्या करेगा, वायरस अपने आप को बैक्टीरिया की बॉडी के साथ अटैच करेगा। अटैच कर लिया, फिर क्या करेगा, पेनिट्रेट करेगा इस बैक्टीरिया को, ऊपर लगातार अटैक करता रहेगा, इसकी बॉडी के अंदर एंट्री करने की कोशिश करेगा, मतलब पेनिट्रेट करने की कोशिश करेगा। और धीरे से जब ये बैक्टीरिया वीक हो जाता है, अपने जेनेटिक मटेरियल को, मतलब आपके आरएनए डीएनए को इस बैक्टीरिया की बॉडी के अंदर इंसर्ट कर देता है। और एक बार इंसर्ट कर दिया तो बस बात बन गई। फिर ये इसकी बॉडी में जाके अपने आप को रेप्लिकेट करेगा, रेप्लिकेट करेगा, एक से दो बनेंगे, दो से तीन, तीन से तीस, तीस से तीस हजार, और वो असेंबली करेगा, अपना कुनबा बढ़ाएगा, <laughs> अपनी फैमिली बढ़ाएगा। और एक बार ये फैमिली इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि हमारा बैक्टीरिया बर्स्ट हो जाता है, मर जाता है, ब्लास्ट हो जाता है, बैक्टीरिया की डेथ हो जाती है। अब मान के चलिए किसी आदमी को एक ऐसा डिसीज है जो कि बैक्टीरिया से होता है, तो आप उसको कैसे ट्रीट करोगे? उसकी बॉडी में क्या हम लोग ये वायरस डाल सकते हैं ताकि उस बैक्टीरिया को जाके वहां पे वो मार दे? हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। अगर आपको कोई बैक्टीरिया का इंफेक्शन हुआ है और उसके ऊपर कोई एंटीबायोटिक दवाइयां काम नहीं कर रही हैं और आप मरने वाले हो, तो हम लोग इस वायरस को आपकी बॉडी में डाल सकते हैं ताकि उस बैक्टीरिया को अंदर जाके वो खत्म कर दे। ये इसका एक बहुत बड़ा एप्लीकेशन है। तो बेसिकली एक विलेन को हम लोगों ने हीरो में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि बैक्टीरिया भी हमें इन्फेक्ट करते हैं। देखिए दुनिया में मोस्टली जो बैक्टीरिया है वो हमारे लिए बेनिफिशियल होते हैं, कुछ बैक्टीरिया डिसीज भी कॉज कर सकते हैं, उनके लिए एंटीबायोटिक दवाइयां दी जाती हैं। जब एंटीबायोटिक काम नहीं करता है तो ये वायरस इंजेक्ट करके ट्रीट किया जा सकता है। जेनेटिक इंजीनियरिंग में इसको हम लोग यूज करते हैं। जो बैक्टीरियल कंटेमिनेशन होता है हमारे फूड प्रोडक्ट्स का, है ना, फूड प्रोडक्ट को भी तो बैक्टीरिया खराब करते हैं ना, वहां पे भी हम ट्रीट करने के लिए इसका यूज कर सकते हैं। मैंने बड़े कमाल की बात, तो इसे हम लोग बोलते हैं बैक्टीरियोफेज। इतना आपने याद रखना है, ठीक है। तो लिप्टिक, लिटिक और लाइसोजेनिक दो तरह के फेज होते हैं। पहले तो जनरल होता है, आपके बॉडी में इंजेक्शन लगाया जाता है उस वायरस का और बैक्टीरिया को जाके डिस्ट्रॉय कर देता है। दूसरा वाला थोड़ा कंट्रोल होता है, तो जब बॉडी में वायरस डाला जाता है तो ये जब तक एक्टिव नहीं होता, जब तक हम इसको नहीं चाहते, तो इसको पहले ट्रिगर करना पड़ता है, फिर जाके वो एक्टिव होता है। ये दो तरह की इसके अंदर स्टेज होती है और ऐसा ही एक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हमारी बॉडी में होता है जिसे बोलते हैं क्लोस्ट्रीडियम डिफिसाइल इन्फेक्शन। ये हमारी बॉडी के कोलन को इंपैक्ट करता है, तो इसको ट्रीट करने के लिए हम लोग इसका वायरस का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे जो एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं, काफ़ी सक्सेस भी हुए हैं और आने वाले समय में हो सकता है इसका लार्ज स्केल यूज़ आपको देखने को मिले, जो कि बैक्टीरिया इन्फेक्टेड डिसीज होते हैं उनको ट्रीट करने के लिए। तो बड़ी कमाल की बात है। चलिए, इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, आपको अच्छे से पता है कि रेड सी में आजकल बहुत कुछ हो रहा है। रेड सी में जो हुथी रेबल्स हैं वो शिप्स को अटैक कर देते हैं, किसी को हाईजैक कर लेते हैं, किसी को मार भी देते हैं, टैंकर्स वगैरह को लूट लेते हैं, वो सब कुछ वहाँ पे चल रहा है। बहुत सारे पायरेट्स वहाँ पे हो गए हैं, टेररिस्ट अटैक भी वहाँ पे होते रहते हैं। तो एक ऐसा ही एक अटैक कुछ टाइम पहले हुआ था और एक इंडियन बेसिकली ग्रुप्स ने जो है उन एक बहुत बड़े शिप को प्रोटेक्ट किया था। उसके अंदर आग लग गई थी, क्रू मेंबर की डेथ हो सकती थी, उनको बचाया गया हमारे कैप्टन अभिलाष रावत जी के द्वारा, उनके ग्रुप के द्वारा। तो एक ऑयल टैंकर था, उसमें कई सारे लोग थे, उनको बचा लिया गया, ऑयल टैंकर को भी प्रोटेक्ट किया गया फ्रॉम these attacks, इसीलिए उनको विनर डिक्लेयर किया गया है for twenty twenty four, twenty four, twenty four award of exceptional bravery at sea. किसके द्वारा? इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा उनको अवार्ड दिया गया है। इसीलिए ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो न्यूज़ में है। जीएस पेपर टू में भी वैसे भी और प्रीलिम्स में भी ऑर्गेनाइजेशन से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। यूपीएससी यहाँ से बहुत सवाल पूछता है। तो आईएमओ के बारे में थोड़ा आपको पता होना चाहिए। तो ऑब्वियसली ये एक यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, तो यूएन के साथ काम करती है। काम बेसिकली क्या है? सेफ्टी रखना, जो शिपिंग, जो मरीन रूट्स होते हैं इनकी सेफ्टी रखना। इवन ये पोल्यूशन में भी काम करता है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 14 को अचीव करने की बात करता है, जहां पे हम लोग सस्टेनेबल यूज ऑफ ओशंस की बात करते हैं, मैरीटाइम रिसोर्सेज की बात करते हैं, तो ये आपने थोड़ा ध्यान रखना है। इसको बनाया कब गया था? 1948 में इसको एक as a as as N G O के टाइप का इसको थोड़ा एस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन बाद में 1959 के अंदर यूनाइटेड नेशन की इसको स्पेशल एजेंसी बना दिया गया और फिर हम लोगों ने बाद में इसका नाम चेंज कर दिया। पहले इसका नाम हुआ करता था inter governmental maritime consultative organisation, बाद में 1982 के अंदर हम लोगों ने इसका नाम चेंज कर दिया और आज इसको हम लोग बोलते हैं आईएमओ। इतना आपने याद रखना है। फंक्शन तो वही है, पॉलिसीज बनाना, रेगुलेशन करना, सेफ्टी, सिक्योरिटी, एनवायरमेंटल कंसर्न्स वगैरह को ध्यान में। ये वाला पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एनवायरमेंटल कंसर्न्स। जब भी आईएमओ की बात आएगी तो आप समझ जाओगे कि सेफ्टी सिक्योरिटी की बात हो रही है, लेकिन sustainable development goal yes, maritime pollution yes, ये दो पॉइंट आपने ज्यादा याद रखने हैं। एग्जाम में ऐसे पूछेगा आपसे, क्योंकि कंफ्यूजन यहीं पे ज्यादा क्रिएट होता है।
ठीक है, जो कंट्रीज इसका पार्ट्स पार्ट इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, राइट नाउ देर आर 174 के आसपास इसमें कंट्री होती हैं। India is also part of it. दो साल में इसकी एक बार मीटिंग होती है जहाँ पे सारे डिसीजंस लिए जाते हैं। अलग अलग कंट्री वॉलंटरली यहाँ पे डोनेट करती हैं, कमर्शियल एक्टिविटीज़ की जाती हैं, मेंबर स्टेट्स यहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं, जहाँ से इसको पैसा मिलता है उस पैसे से अपने स्टाफ को सैलरी देता है, पॉलिसीज़ को इंप्लीमेंट करता है, वो सब इश्यूज किए जाते हैं। आईएमओ एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ज़रूर है, लेकिन ये कंट्रीज के ऊपर लीगली बाइंडिंग नहीं होती है, ये सिर्फ पॉलिसी बनाती है। उन पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने का जो काम होता है वो नेशनल गवर्नमेंट्स का ही होता है, जो अपनी पार्लियामेंट के अंदर लॉज बनाते हैं और उसको इंप्लीमेंट करते हैं। ये आपने याद रखना है। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं इसके बारे में, और आई थिंक हम लोगों ने सात टॉपिक कवर कर लिए हैं। अच्छे टॉपिक हैं, प्रीलिम्स में यहाँ से सवाल पूछते हैं आपसे, तो इसलिए थोड़ा अपने ध्यान रखना है। तो आज के सेशन में हम लोग यहीं पे आ, अपनी बात को ख़त्म करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।